आप लोगों का अभिनंदन और स्वागत। ये वीडियो जो आपके सामने पहुंच रही है वो टोटल कुंडलिनी जागरण की प्रक्रिया पर आधारित है। इस वीडियो में मैं आपको ऐसी जानकारी दूंगा जो आज तक बड़े-बड़े विद्वान, बड़े गुरु जो इंटरनेशनल लेवल के हैं, जो इंडिया लेवल के हैं, जो आजकल परफॉर्मेंस दे रहे हैं अपने इंटरनेट पे, और उस वीडियो में इस वीडियो का जो एक तथ्य मैंने लिया है, बौद्ध कथा है, सत्य कथा है कि कैसे वाल्मीकि जी का जो पूर्व जीवन था, पूर्व नाम था, माने रत्नाकर से किस प्रकार से वो वाल्मीकि बने और वाल्मीकि बनने के बाद में कैसे वो ब्रह्मज्ञानी या त्रिकालदर्शी दिव्य दृष्टा हुए। इस वाल्मीकि जी के बारे में अभी उनकी कहानी के बारे में सभी लोग जानते हैं, पढ़ते हैं, लेकिन उनकी आध्यात्मिक या फिर योगिक साधना क्या थी जिससे उनकी कुंडलिनी शक्ति का जागरण हुआ और सत्य का साक्षात्कार उन्होंने किया और ब्रह्मज्ञानी के रूप में वो रूपांतरित हुए। इस विषय में ना तो कभी ओशो जी ने बोला है, ना कभी जग्गी-गुरु ने बोला है। जितने भी वर्तमान में गुरु हैं या निवर्तमान में थे, उन्होंने उनकी साधना की प्रक्रिया पे कोई प्रकाश नहीं डाला है। आ, तो मेरा ध्यान आया कि मुझे इस विषय में जानकारी आप लोगों को देना चाहिए। तो शुरू होता है एक सूत्र के साथ में। रामचरितमानस जो कि तुलसीदास जी ने लिखा है ग्रंथ एक रामायण के रूप में, उसमें एक सूत्र है कि उल्टा नाम जपत जग जाना, वाल्मीकि भय ब्रह्म समाना। इसका जो अर्थ है, लोग करते हैं या जो कथावाचक हैं या प्रवक्ता हैं, उसका यही अर्थ लेते हैं कि राम का नाम उन्होंने उल्टा जपा, जबकि चौपाई में राम शब्द का इस्तेमाल ही नहीं हुआ है। उल्टा नाम जपत जग जाना माने राम नाम को उल्टा किया, ऐसा नहीं कह रहे हैं तुलसीदास जी। ध्यान दीजिएगा, चौपाई में यह कहीं नहीं गोस्वामी जी ने इंगित किया है, इन्फॉर्म नहीं किया है कि राम के नाम को उन्होंने उल्टा किया। वो कह रहे हैं उल्टा नाम जपत जग जाना, वाल्मीकि वह ब्रह्म समाना। लोग समझते हैं, लोग इसका ट्रांसलेट करते हैं कि राम के नाम को उन्होंने मरा मरा उल्टा जपा और जपने के बाद में वो ब्रह्मज्ञानी हो गए। अरे भाइयों, ये बताइए, सीधा नाम जपने से तक आदमी ब्रह्मज्ञानी नहीं हो पाता है। जिनको बरसों राम राम जपते हो गया, ओम नमः शिवाय जपते हो गया, वो उन लोगों का ऊर्जा का जागरण नहीं हो रहा है, कुंडलिनी शक्ति का जागरण नहीं हो रहा है, तो मरा मरा से कैसे हो सकता है? तो ये इलॉजिक बात है और साथ में ये तुलसीदास जी का समर्थन भी नहीं मिल रहा है।
तो कहने का अर्थ यह है कि अब इसको हम समझते हैं कि चौपाई यह सूत्र कह क्या रहा है। सबसे पहले उसमें शब्द आया उल्टा। क्या किया उन्होंने? माने जो रत्नाकर थे, वाल्मीकि होने से पहले जो रत्नाकर नाम के वो डाकू थे, दस्यु थे, मैं उस कहानी पे नहीं जाऊंगा क्योंकि बड़ा विस्तार हो जाएगा। तो जो रत्नाकर के गुरु, जो सप्त ऋषि हुए, सप्त महापुरुष हुए, सप्त गुरु हुए, उन्होंने उनको एक टेक्स्ट बताया। तो उस टेक्स्ट को इशारे में, एक संकेत में, एक कैप्सूल की तरह चौपाई के माध्यम से तुलसीदास जी ने कहा है कि उल्टा, चौपाई का पहला शब्द है उल्टा, माने उनका, उन्होंने उल्टा किया। पहले वो डकैत थे, पहले मारकाट करते थे, फिर उसके बाद में उन्होंने उल्टा, माने उसके विपरीत चले गए वो। उनका जो जीवन शैली थी, लाइफ स्टाइल था, वो उन्होंने बदल लिया, माने उल्टा किया। पहले डकैत थे, फिर वो एक साधु जीवन जीने लगे, माने उन्होंने हिंसा करना बंद कर दिया। नंबर एक, वो दूसरे के धन को लूटना चाहते थे, हत्या के भाव रहते थे, तो इस भाव के अपोजिट वो चले गए और उन्होंने अहिंसा का नियम लिया। तो यह है उल्टा शब्द की व्याख्या। उल्टा नाम। उसके बाद में जब उन्होंने अपने साइकोले साइकोलॉजिकली इम्प्रूवमेंट किया और डाइवर्ट हो गए वो, माने नकारात नकारात्मक जीवन से सकारात्मक उन्होंने अपने स्टाइल, लाइफ स्टाइल को अपनाया। और फिर उसके बाद में उन्होंने क्या किया, नाम को जपा, नाम जपा। तो नाम कौन सा जपा, इस बारे में आपका गुरु बताएगा या योग साधक है, कुंडलिनी जागरण की जो प्रक्रिया है उसमें कौन सा नाम बताया जाता है, वो आपका गुरु आचार्य योगी ही आपको सुझाव दे सकता है। तो उन्होंने पहले उल्टा किया, अपने स्वभाव को बदला, बदलने के बाद में फिर उन्होंने नाम जपा, उल्टा नाम जपत। जब उन्होंने फिर वो नाम जपा, हिंसा के खिलाफ चले गए, वो चोरी डकैती के खिलाफ चले गए, और फिर उन्होंने अपनी आदतों आदतों में सुधार किया, उन्होंने अपनी आदतों में सुधार किया और सुधार करने के बाद फिर उन्होंने उल्टा नाम जपत, जैसे ही उस नाम को उन्होंने जपा और जपने के बाद में न, उल्टा नाम जपत और जपने के बाद में जग जाना, माने जग जाना, माने कि उनकी जो एनर्जी लेवल था, जो उनका कुंडलिनी शक्ति था, वो जग गया, अवेकनिंग, awakening of the serpent और surplus energy that is existed in our body. You can know To type this, it is a eternal power which is working on through our physical body. माने जो हमारे अंदर एक जो एनर्जी है जिसको कहा है कि ईश्वर अंश जीव अविनाशी, माने कि जो परमात्मा का अंश है जो हमारे शरीर के अंदर सक्रिय है, काम कर रहा है, वो शक्ति उनके अंदर जग गया। उल्टा नाम जपत जग जाना। जब वो जग गए तो उन्होंने जाना, किसके बारे में जाना? उस ब्रह्म के बारे में जाना, सत्य के बारे में जाना और अपने अस्तित्व के बारे में जाना। तो उल्टा नाम जपत जग जाना वाल्मीकि। इसके बाद में वो वाल्मीकि हुए। वाल्मीकि का अर्थ हुआ जब वो अपने आप में जग गई, उनकी एनर्जी, उनका ध्यान लग गया, समाधिस्थ हो गए, तो फिर उनका नाम वाल्मीकि पड़ा। वाल्मीकि इसलिए पड़ा क्योंकि वो ध्यान में इतने लीन हो गए थे, इतने तल्लीन हो गए थे कि उन्हें अपनी फिजिकल बॉडी का कोई ध्यान नहीं रहा। और फिजिकल बॉडी का ध्यान नहीं रहा, उसमें चींटियों ने अपना और बिल बना, घर बना लिया, माने उस पर मिट्टी लग गई और दीमक का घर, वाल्मीकि का अर्थ होता है दीमक का घर, तो वाल्मीकि बन गए वो। और वाल्मीकि भय, उसके बाद में जब वाल्मीकि नाम पड़ा, वाल्मीकि नाम तब पड़ा जब वो समाधिस्थ हो गए उस सत्य में, उस ज्ञान में, समाधि की अवस्था में, तब वो वाल्मीकि हुए। और उसके बाद में ब्रह्म समाना, माने कि वो ईश्वर के रूप हो गए। जैसे कहा है हम लोगों ने, गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा, गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। माने कि वाल्मीकि जो है ब्रह्म के समान हो गए, गुरु के समान हो गए, आदरणीय हो गए, अनुकरणीय हो गए, पूजनीय हो गए। वाल्मीकि जी की कहानी के ऊपर तो काफ़ी लोगों ने प्रकाश डाला है, लेकिन उनका जो style of realization, self realization, what is the process of the self realization, any person can not be speak on that. माने कोई भी व्यक्ति उस विषय पे नहीं बोल पाता है कि उनकी साधना का तरीका क्या था। ठीक है, आज इस विषय पर मेरा विचार आया और एक ने सवाल किया था कि गुरुदेव वाल्मीकि जी की साधना की प्रक्रिया पे बोलिए, तो आज मैंने आप लोगों को संक्षेप में ये प्रक्रिया बताई है। लेकिन ये कुंडलिनी जागरण की प्रक्रिया है, पूर्णतः कुंडलिनी जागरण की हठयोग की प्रक्रिया है। इस प्रक्रिया का अभ्यास करने से पहले आपको एक उचित मार्गदर्शक की आवश्यकता है, अदरवाइज़ इसके भयंकर परिणाम भी हो सकते हैं, जैसे कि मैंने अन्य वीडियो में आपको सावधान किया है। तो इसी सब जानकारी के साथ में आप लोगों का मेरा आशीर्वाद, मंगल कामनाएँ, और फिर किसी नई सूचना के साथ में प्रायोगिक विधि के ऊपर और जीवन उपयोगी संदेश के साथ में फिर मैं आपसे पुनः आमने सामने होऊंगा। तब तक के लिए विदा हो।